नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Aarti Prajapati. Aarti Prajapati YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, बहुत सारे बच्चों के मैसेजेस आ रहे थे कि मैम दो दिन पहले जगदीश कुमार जी ने ट्विटर पर ट्वीट करके बताया था कि 30 तारीख तक हमारी मतलब कि फॉर्म भरने की जो अवधि है उसको मतलब कि एक्सटेंड कर दी गई है। बिल्कुल सही था और अभी UGC NET की वेबसाइट पर वो ही चीज़ आपको पब्लिक नोटिस में दी गई है। चलिए वेबसाइट पर लेकर चलती हूँ और किस तरीके से आपको फॉर्म फिल करना है वो सारी जानकारी देती हूँ। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक शेयर करना नहीं भूलना है। चलिए ओके, यहाँ पर मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर ले चलती हूँ। ओके, वहीं पर ही हम डिस्कस करेंगे कि क्या नोटिफिकेशन दी हुई है। ओके, किस तरीके की नोटिफिकेशन, वो सारी चीज़ें देखेंगे। ये हम मेन होम पेज पर आ गए और पब्लिक नोटिस जो है वहाँ पर आपको पब्लिक नोटिस जो ट्वेंटी फोर्थ मई को यहाँ पर दी हुई है। ओके, तो चलिए इसको ही मतलब कि डाउनलोड करते हैं पीडीएफ को और वहाँ पर पढ़ते हैं कि क्या उसके अंदर दिया हुआ है। ओके, तो यहाँ पर देखिए पब्लिक नोटिस के अंदर बता दिया गया extension of last date for submission of online application form for UGC NET December 2021 and June 2022 merge cycle and future correction facility therein. तो यहाँ पर आपको देखो क्या बताया गया है कि आपकी जो डेट थी फॉर्म अप्लाई करने की वो डेट बढ़ा दी गई है। ओके, और उसको आगे ले जाया गया है। फिर यहाँ पर एक बात और भी है जो कि पहले भी थी, मर्ज साइकिल हो रही है। ओके, दिसंबर 2021 और जून 2022 की। ओके, उसके बाद है यहाँ पर आपको करेक्शन का की भी बात की गई है। ओके, तो हम डायरेक्टली उसके टेबल पर ही चलते हैं। ये यहाँ पर आपको टेबल दिख रहा है। ओके, तो यहाँ पर जो पहले जो डेट थी वो 20 मई तक आप फॉर्म फिल कर सकते थे, लेकिन उस डेट को आगे बढ़ा दिया गया है। ओके, तो 24 मई से लेकर 30 मई तक आप यहाँ पर फॉर्म फिल कर सकोगे। ओके, तो सुनहरा मौका आप लोगों को मिल गया, जो मतलब आप लोगों के बहुत सारे मैसेजेस भी आ रहे थे। मैंने आप लोगों को रिप्लाई यही दिया था, जिन जिन बच्चों ने मैसेज किए थे उनको यही रिप्लाई दिया था कि UGC NET की ऑफिशियल वेबसाइट पर जब भी नोटिस आएगी मैं आप लोगों को तुरंत बता दूंगी। ओके, तो यहाँ पर देखिए 24 मई से लेकर 30 मई तक आपका यहाँ से फॉर्म स्टार्ट हो रहा है। तो जिन बच्चों ने मतलब पिछली बार जो गलती की थी कि लास्ट डे पे मतलब फॉर्म फिल करने बैठे थे, तो प्लीज़ आज ही अपने फॉर्म को फिल कर दीजिए। ओके, दूसरी बात है यहाँ पर आप जो भी फ़ी जो है वो कब तक ट्रांजैक्शन कर सकते हो वो भी 30 मई तक ही कर सकते हो। अब यहाँ पर देखो 30 मई को जो मतलब कुछ ऐसे भी बच्चे होंगे जो सोने वाले होंगे, ओके, और 30 को ही जागेंगे। ओके, वो मतलब ऐसे होते हैं ना बिच्छू जैसे होते हैं, दलदल में से बिच्छू को चाहे कितनी बार आप निकाल दो, उनकी हेल्प कर लो, लेकिन वो बच्चे कैसे होते हैं कभी नहीं सुधरेंगे। ओके, ये कुत्ते की पूंछ होती है ना वो टेढ़ी की टेढ़ी रहती, चाहे कितने भी हथौड़े लगा लो। ओके, तो यहाँ पर देखो 30 मई को आपको शाम को 5 बजे तक फॉर्म फिल कर पाओगे और 30 मई को आप रात के ग्यारह बजकर पचास मिनट तक क्या कर सकते हो, फ़ी को वहाँ पर सबमिट कर सकते हो। ओके, और करेक्शन के लिए आप लोगों को एक ही दिन दिया गया है, वो है इकतीस मई तक। ओके, तो जो बच्चे लास्ट के दिन मतलब लास्ट लास्ट डे पे मतलब फॉर्म फिल करेंगे तो उनको तो एक ही दिन मिलेगा। ओके, चलिए सबको एक दिन ही मिलने वाला है। ओके, उसके बाद यहाँ पर देखिए एनेक्सर वन की अगेन मैं यहाँ पर बात कर देती हूँ। जो भी बच्चे इस बार फॉर्म भर रहे हैं वो बहुत ही ध्यान रखें। ओके, पिछली बार भी हमने बताया था कि क्या क्या आप करेक्शन कर सकते हो और करेक्शन के अंदर क्या होता है, आपको मतलब फॉर्म फिल करते टाइम आपने कोई गलती कर दी है तो उसको सुधारने का आपको एक मौका दिया जाता है। ओके, तो यहाँ पर देखो करेक्शन के अंदर अगर आप आधार कार्ड से अगर आप फॉर्म फिल कर रहे हो आधार कार्ड के आधार पर, ओके, तो यहाँ पर आप करेक्शन के टाइम पे क्या क्या चेंजेस नहीं कर सकोगे, अपने मोबाइल नंबर को चेंज नहीं कर सकोगे, अपने ईमेल एड्रेस को चेंज नहीं कर सकोगे, परमानेंट एड्रेस एंड कोरिस्पेंडेंट जो एड्रेस है उनको मतलब कि आप चेंज नहीं कर सकोगे। उसके साथ साथ कैंडिडेट का जो नाम है वो भी चेंज नहीं कर सकोगे, आपकी बर्थ डेट भी चेंज नहीं कर सकोगे और आपका जेंडर भी चेंज नहीं कर सकोगे। ओके, उसके अलावा आपका फ़ोटो जो है उसको भी आप चेंज नहीं कर सकते। चेंज क्या कर सकोगे, आधार कार्ड के बेस पर अगर फॉर्म फिल कर रहे हो तो, तो फादर या मदर का नाम आप क्या कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। ओके, बाकी कुछ भी चेंज नहीं कर सकते, मतलब जो नहीं चेंज मतलब चेंज के लिए अलाउ नहीं किया है उसके अलावा की जो भी चीज़ें होंगी उसको आप मतलब चेंज कर सकोगे। जैसे कि परसेंटेज में आपने गलती तो उसको चेंज कर सकते हो। ओके, इस तरीके से। फिर अगर आप आधार कार्ड के बिना ही आप फॉर्म फिल कर रहे हैं तो करेक्शन के टाइम पे क्या चेंज कर सकोगे, तो पहले देखते हैं क्या चेंज नहीं कर सकोगे। तो mobile number, email address, permanent address और कोरिस्पोंडेंट एड्रेस, ये सारी चीज़ें आप मतलब कि यहाँ पर चेंज नहीं कर सकोगे। साथ ही साथ आप अपना फ़ोटो भी चेंज नहीं कर सकोगे। ओके, तो क्या चेंज कर सकोगे, इसके अलावा की सारी चीज़ें चेंज कर सकते हो, लेकिन स्पेसिफिक यहाँ पर चेंज करने के लिए यहाँ पर आपको अलाउ किया गया है कि आपका जो नाम है उसमें आपने कोई मिस्टेक कर ली है तो उसको चेंज कर सकते हो, या फिर आपके फादर का जो नाम है या आपके मदर का नाम है उसको चेंज कर सकते हो। ओके, और बाकी के नीचे नोट भी दिया हुआ है कि एनेक्सर वन के अंदर जो चीज़ें दी हुई हैं, ओके, उसमें जो नॉट अलाउ दिया है चेंज के लिए, उसके अलावा सारी चीज़ें आप चेंज कर सकते हो। क्लियर? आई होप आपको ये पूरी की पूरी नोटिफिकेशन है वो मतलब कि उसकी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। अब हम चलते हैं रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, कहाँ से करना है। ओके, चलिए अब हम होम पेज पर वापस आ गए। ओके, और यहाँ पर देखिए आपको कैंडिडेट एक्टिविटी में दिया हुआ है registration of online application form. Okay, तो इसी पर आपको ओपन करना है। ओके, अब देखो जैसे ही आप, मैं इसको डेस्कटॉप मोड पर करती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आए। ओके, अब देखो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करना है। देखो इस साइड पे ये जो लिखा हुआ ना ओनली रजिस्टर्ड कैंडिडेट, तो जो कैंडिडेट रजिस्टर्ड किया हुआ है जिन लोगों ने, उनके करेक्शन के लिए ये वाला पार्ट ओपन रखा हुआ है। और आपके लिए क्या है, आपके लिए कहाँ से न्यू रजिस्ट्रेशन पर आपको जाना है। ओके, न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन पर आओगे तो यहाँ पर सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना है और उसके बाद फ़ी पेमेंट करनी है। ओके, थ्री स्टेप है यहाँ पर, इन थ्री स्टेप को आपको फॉलो करना है। ओके, और अगर आपको इन्फॉर्मेशन बुलेटिन जो है उसको डाउनलोड करना है तो आप कर सकते हो। ओके, अदरवाइज चलेगा। और यहाँ पर देख लीजिए फ़ीस जो है जनरल कैटेगरी वालों के लिए ग्यारह सौ रुपीज़ है, O B C E W S वालों के लिए पाँच सौ पचास है, एस सी एस टी और जो पी डब्ल्यू डी है मतलब कि जो डिसेबिलिटी वाले बच्चे हैं उनके लिए दो सौ पचहत्तर रुपीज़ है। ओके, तो इस तरीके से, और साथ में आपका जी एस टी चार्ज भी लगेगा बैंक के अंदर। ओके, और यहाँ पर स्टेप में किस तरीके से आपको काम करना ये भी आपको यहाँ पर बताया गया है। ओके, और फिर फ़ोटोग्राफ जो होता है वो आपका फ़ोटो जो है उसको आपको कितने दस के बी से लेकर दो सौ के बी तक का होना चाहिए। और सिग्नेचर की जो साइज है वो चार के बी से लेकर तीस के बी की होनी चाहिए। ओके, अगर आप मतलब कि खुद से फॉर्म भर रहे हैं तो ये बात आपके लिए। ओके, बाकी सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों को पहले भी दी हुई है। ओके, तो अगेन हम उसको रिपीट नहीं करेंगे। बस ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो आपके लिए बहुत ही काम की थी, जिन बच्चों का मतलब फॉर्म नहीं फिल हुआ था उन लोगों के लिए। ओके, तो फटाफट से आपका फॉर्म भर दो और सबको okay, bye bye, take care, जय श्री कृष्णा।